नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ पानी पूरी का यानी गोलगप्पे का बहुत ही चटपटा, चटाकेदार, खट्टा मीठा टेस्टी पानी। बिल्कुल मार्केट जैसा बनाएंगे और आप सोच रहे होंगे कि मार्केट का तो टेस्ट ही अलग होता है, घर में वैसा कहाँ बन सकता है, पर बहुत ही आसानी से आप घर में उतना ही उससे भी अच्छा और बिल्कुल अच्छी चीज़ घर में बना के चटपटा सा आप ये गोलगप्पे का पानी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है, अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। बेल आइकन अगर आप प्रेस करते हैं तो ये होता है कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिलता है और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाते हैं। तो इसलिए बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल फ्री है, तो उसे ज़रूर प्रेस करें। यहाँ पे देखिए 200 ग्राम इमली ली थी और 10 मिनट पहले गुनगुने पानी में भिगा लिया था और इसे अब हाथों को धो के अच्छे से हाथों से मसल लेंगे और जो इसके बीज हैं और रेसे हैं उसे हम स्टैंडर पे डाल के इस तरीके से अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे डालने के बाद मैं इस तरीके से चलाते हुए सारा जो इसका पल्प है और इसका पानी है उसे निकाल लेंगे और ये बीज वगैरह हम फेंक देंगे। और यहाँ पे देखिए इमली का बिल्कुल चटपटा और खट्टा पानी तैयार है। और अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ग्रीन वाली चटनी बना लेते हैं, जो तीखी और ग्रीन चटनी होती है उसे बनाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा पुदीना ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया और चार हरी मिर्चें ली है। आप अगर अदरक पसंद करते हैं तो थोड़ा सा अदरक भी ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मिक्सर जार लेते हैं और उनमें इन सारी चीज़ों को डाल देते हैं। हम सोचते हैं कि जो बाज़ार में पानी मिलता है वैसा पानी हम घर में नहीं बना सकते हैं, पर वैसा पानी बनाने के लिए आपको ये पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी और सेम वैसा ही पानी बन के तैयार होगा। आप बार-बार अब पानी पूरी घर में बनाएंगे और लाजवाब पानी आपका एकदम खट्टा मीठा और अच्छा टेस्ट वाला घर में ही तैयार हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से महीन ग्राइंड किया है और इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल दिया था, क्योंकि हमें इस पानी में तो पानी डालना ही है, इसलिए ये चटनी को ग्राइंड करते समय मैंने थोड़ा सा पानी डाला था। इसमें मैंने नमक वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। तो यहाँ पे थोड़ा पानी और डाल रहे हैं और स्ट्रेनर पे डाल के इस तरीके से इसे भी छान लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना छाने भी बना सकते हैं और इसका टेस्ट बिना छाने भी बहुत अच्छा आता है, पर इस तरीके से छान लेंगे। जो इसमें थोड़ा सा भी इसका मोटा वाला हिस्सा है वो निकाल देंगे। और ये देखिए हमारी जो ग्रीन वाली चटनी का पानी है वो तैयार है इस तरीके से। और बाकी अभी भी इसमें बहुत सारे मसाले डालने हैं, तो अब हम डालेंगे इसमें मसाले। तो सबसे पहले हम डाल देते हैं इमली का पानी, क्योंकि ये बहुत खट्टा है और यही इसको खट्टापन देगा। इमली का पानी डाल दिया है मैंने।
आप चाहें तो यहाँ पे नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने नींबू नहीं डाला है, मुझे यही टेस्ट पसंद है इसलिए मैंने इमली ही डाली है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है काली मिर्च का powder half teaspoon, half teaspoon भुना जीरा पाउडर डाला है, दरदरा पीसा हुआ है जीरे को। यहाँ पे हाफ टी स्पून सौंफ का पाउडर डाला है और यहाँ पे हाफ टी स्पून चाट मसाला डाला है। थोड़ा सा मैंने काला नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, जैसा टेस्ट पसंद हो। थोड़ा सा वैसा नमक डाला है जो रोज़ यूज करते हैं। थोड़ी सी हींग डाली है और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाला है। आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च भी डाली थी और अगर टेस्ट पसंद है तो थोड़ा सा लाल मिर्च डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इतने सारे मसालों के साथ पानी बहुत ही चटपटा बनता है। इसके बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी बूंदी और इसे मिक्स कर लेंगे। खट्टा वाला पानी हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो इसमें थोड़े से आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। और हमने खट्टा वाला पानी तो बना लिया है, अब हम बनाएंगे मीठा वाला पानी। तो जो इमली का पानी था आधा हमने खट्टे वाले में यूज़ किया है और आधा पानी यहाँ पे डाल देंगे इस बर्तन में। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे, थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और गुड़ को मेल्ट होने तक ही बस इस पानी को हम पका लेंगे। तो ये देखिए जो गुड़ है वो हमारा मेल्ट हो जाएगा। इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए पका लेंगे। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि गुड़ मेल्ट हो चुका था, तो मैंने गैस की फ्लेम बंद कर ली है और अब इस पानी को एक बाउल में डाल देंगे और इसमें भी हम मिलाएंगे ढेर सारे मसाले। और यहाँ पे हम डाल देते हैं खरबूजे के बीज और यहाँ पे थोड़ा सा सौंठ पाउडर डाल दिया है और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा कलर डाल रहे हैं, एक पिंच रेड कलर डालें। अगर आपको बिल्कुल मार्केट जैसा पानी चाहिए तो उसमें थोड़ा सा रेड कलर डाल दें। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, चाहे तो डालें नहीं तो ना डालें। उसके बाद मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है, थोड़ा सा सौंफ पाउडर डाला है और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है, भुना जीरा पाउडर है। और यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ा सा सौंठ का पाउडर। उसके बाद मैंने लाल मिर्च डाला है क्योंकि इसमें मैंने कोई सी भी मिर्च नहीं डाली थी। थोड़ा सा हींग डाल दिया है और यहाँ पे चाट मसाला डाल दिया है थोड़ा सा। और यहाँ पे डाला है मैंने नमक सफ़ेद वाला थोड़ा सा और थोड़ा ही नमक हम डाल देंगे ब्लैक वाला, जो ब्लैक सॉल्ट डालते हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एकदम चटपटा सा मीठा पानी भी हमारा तैयार हो गया है। और अब हम डालेंगे इस पे थोड़ी सी बूंदी। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी बूंदी डाल देते हैं और ये देखिए बिल्कुल तैयार है हमारा चटपटा पानी। तो देखिए कितना आसान है ये पानी घर में बनाना। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। खट्टा पानी मैंने सर्व कर लिया है। मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Bye bye.